मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का मेरे इस YouTube channel learning with self study पे। दोस्तों, सामान्य अध्ययन सीरीज के भारतीय अर्थव्यवस्था सेगमेंट में मैं आज आपके लिए अध्याय 3 प्रस्तुत कर रही हूँ। राष्ट्रीय आय से संबंधित ये चैप्टर है जिसमें लगभग 10 से 15 क्वेश्चंस होंगे। और दोस्तों, ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए यूज़फुल है, चाहे अभी आप जो करंट वैकेंसी है अभी DSSSB की हो या फिर किसी भी पीएससी की हो या फिर एसएससी वगैरह की हो या कोई भी ऐसा एग्ज़ाम, वन डे एग्ज़ाम जिसमें जीएस होता है, तो उन सब के लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल है। तो दोस्तों, आप सब ज़रूर इससे फ़ायदा उठाएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे फ़ायदा हो सके। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो अपने लाइक्स एंड कमेंट्स भी ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी करें। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को, आ, क्योंकि टाइम हमें ज़्यादा नहीं लेना है। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत में राष्ट्रीय आय के प्राक्कलन तैयार किए जाते हैं। राष्ट्रीय आय का प्राक्कलन कौन तैयार करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, सीएसओ जिसे बोलते हैं, ठीक है। भारत की वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में धीमी बढ़त के कारण है। वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में धीरे धीरे वृद्धि होती है, इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है जनसंख्या में तेजी से वृद्धि, मूल्यों में भारी बढ़त, कृषि तथा औद्योगिक क्षेत्रों के विकास में भी धीमी गति, कृषि तथा औद्योगिक क्षेत्रों के विकास में भी धीमी गति। तो ये है भारत की वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में धीमी बढ़त होने के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक दी हुई समयावधि में कीमतें तथा मौद्रिक आय दोनों दुगुनी हो जाएं तो वास्तविक आय पर क्या असर पड़ेगा? दोस्तों, आमतौर पर इस तरह से लॉजिकल क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं अर्थव्यवस्था से संबंधित क्वेश्चंस में। तो दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चंस भी मैंने शामिल किए हैं जो कि लॉजिकल है। यहाँ लॉजिक दिया हुआ है, यदि एक ही एक दी हुई समयावधि में कीमतें तथा मौद्रिक आय दोनों दुगुनी हो जाएं तो वास्तविक आय पर क्या असर पड़ेगा? तो इस पे असर जो पड़ेगा वो आंसर होगा हमारा अपरिवर्त-, अपरिवर्तित रहेंगी, मतलब वास्तविक आय पे कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। राष्ट्रीय आय के संबंध में, राष्ट्रीय आय के संबंध में मतलब राष्ट्रीय आय से संबंधित कौन-कौन सी चीजें हैं? बाजार कीमत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद या मूल्य मूल्यह्रास, साधारण लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद या बाजार कीमत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद या शुद्ध प्रत्यक्ष कर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, राष्ट्रीय आय समिति का गठन 1949 में किसकी अध्यक्षता में किया गया था? राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था पीसी महालनोबिस के अध्यक्षता में, ठीक है।
अब ये पीसी महालनोबिस के जन्मदिन पर एक हम जन्म, उनकी जन्म दिवस भी मनाते हैं, सांख्यिकी दिवस। तो ये पीसी महालनोबिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान में रखिएगा। इसे इनकी अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था, ठीक है। राष्ट्रीय आय समिति के सलाहकार कौन बनाए गए? राष्ट्रीय आय समिति के सलाहकार बनाए गए थे सुप्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैरेड और डोमर, ठीक है। बिल्कुल स्टार्टिंग से मैंने ये क्वेश्चन लिया है, जब राष्ट्रीय आय की परिकल्पना हमारे भारत में शुरू ही की गई थी, राष्ट्रीय आय तैयार करने के, राष्ट्रीय आय के आंकड़े तैयार करने की की शुरुआत ही की गई थी, उस समय से संबंधित क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन यानी सीएसओ की स्थापना कब की गई? सीएसओ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में की गई। सीएसओ किसका एक भाग है? सीएसओ किसका एक भाग है? सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय का। सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय का एक भाग है सीएसओ, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निजी आय क्या है? निजी आय है, निजी आय वह आय है जो निजी क्षेत्र को सभी स्रोतों से प्राप्त होने वाली साधन आय तथा सरकार से प्राप्त वर्तमान हस्तांतरण का योग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, वैयक्तिक आय की मापक क्या है? वैयक्तिक आय का मापक क्या है? वैयक्तिक आय का मापक है वैयक्तिक आय बराबर निजी आय माइनस अवितरित लाभ प्लस निगम कर। निजी आय में से अवितरित लाभ घटा करके उसमें निगम कर जोड़ दे तो वैयक्तिक आय निकल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद राष्ट्रीय आय मतलब राष्ट्रीय आय निरूपित करता है। क्या निरूपित करता है राष्ट्रीय आय? बाजार कीमतों पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद, मूल्य ह्रास और अप्रत्यक्ष करों को घटाकर और सब्सिडी जोड़कर जो बचता है वह हमारा राष्ट्रीय आय होता है। तो दोस्तों ये इससे संबंधित भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं एग्जाम्स में, सो आप इनको जानते रहिए और ध्यान में रखिए इस तरह के कंसेप्ट्स को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसी देश की कर से जीडीपी के अनुपात में कमी क्या सूचित करती है? किसी भी देश की कर से अगर जीडीपी के अनुपात में कमी हो जाए तो वह यह सूचित करती है कि राष्ट्रीय आय का कम सामयिक वितरण हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी दी गई अवधि के लिए एक देश की राष्ट्रीय आय, एक देश की राष्ट्रीय आय उत्पादित अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होगा, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के भारतीय अर्थव्यवस्था सेगमेंट के लगभग 14 क्वेश्चन। तो दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट्स भी कर दीजिए ताकि मुझे पता चले कि आपने इसे मेरी वीडियो पे क्या रिस्पॉन्स दिया। और अगर आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं, उन्हें उन्हें भी इससे कुछ लाभ देना चाहते हैं तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दें। और लास्टली मैं आप सबसे कहना चाहूँगी कि मेरी इस वीडियो को वॉच करने के लिए धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।